हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं worksheet number 41। Worksheet number 41 class 9th का वर्कशीट है और ये वर्कशीट है सेवेंथ अक्टूबर 2020 का। आज का हमारा टॉपिक है बच्चे काम पर जा रहे हैं भाग एक। तो चलिए डिस्कस करते हैं वर्कशीट नंबर 41। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी हमारे वीडियो से वर्कशीट नंबर 41 को सॉल्व करने में हेल्प मिल सके। Worksheet नंबर 41 Hindi का वर्कशीट है और आज का टॉपिक हमारा बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता है और यह कविता का भाग एक है। बच्चों, यह कविता बच्चे काम पर जा रहे हैं लिखा गया है राजेश जोशी जी के द्वारा। तो सबसे पहले हम राजेश जोशी जी के बारे में संक्षेप में जान लेते हैं। राजेश जोशी का जन्म मध्य प्रदेश के नरसिंह जिले में सन 1946 में हुआ था। राजेश जोशी ने एमएससी और एमए की डिग्रियां हासिल की और फिर एक बैंक में नौकरी करने लगे। पढ़ाई खत्म होने के तुरंत बाद ही उन्होंने पत्रकारिता आरंभ कर दी। राजेश जोशी जी ने कविताओं के अलावा कहानियाँ, नाटक, लेख और टिप्पणियाँ भी लिखीं। साथ ही उन्होंने कुछ नाट्य रूपांतर तथा कुछ लघु फिल्मों के लिए पटकथा लेखन का कार्य भी किया। कई भारतीय भाषाओं के साथ-साथ अंग्रेजी, रूसी और जर्मन में भी उनकी कविताओं के अनुवाद प्रकाशित हुए हैं। राजेश जोशी जी की कविताएं जीवन के संकट में भी आस्था को उभारती है। प्रस्तुत कविता में बच्चों से बचपन छीन लिए जाने की पीड़ा व्यक्त हुई है। तो बच्चों, आज का जो हमारा टॉपिक है कविता का, बच्चे काम पर जा रहे हैं, यह कविता किन से संबंधित है? तो छोटे-छोटे उन मासूम बच्चों से संबंधित है जो बच्चे छोटी सी उम्र में ही काम पर जाते हैं और छोटी सी उम्र में वे अपने परिवार की जिम्मेदारियां उठाने लगते हैं। जो उम्र खेलने कूदने की होती है, बेफिक्री से जीने की होती है, उस उम्र में वह नन्हे नन्हे बच्चे अपनी आँखों में कई सारे सपने लिए हुए काम पर जा रहे हैं। तो यह कविता उन प्यारे बच्चों के लिए है। तो चलिए हम कविता पढ़ते हैं। बच्चे काम पर जा रहे हैं।
बच्चे काम पर जा रहे हैं, कोहरे से ढकी सड़क पर बच्चे काम पर जा रहे हैं, सुबह सुबह बच्चे काम पर जा रहे हैं। हमारे समय की सबसे भयानक पंक्ति है। भयानक है इसे विवरण की तरह लिखा जाना, लिखा जाना चाहिए इसे सवाल की तरह। काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे? तो बच्चों यहाँ देखिए कवि क्या कहना चाह रहे हैं इस कविता के माध्यम से। तो सबसे पहले कविता की पंक्तियों को समझिए। कवि कह रहे हैं यहाँ पे बच्चे काम पर जा रहे हैं। अब यहाँ देखिए कौन काम पर जा रहा है? बच्चे। काम पर कौन जाते हैं? तो बड़े लोग काम पर जाते हैं, लेकिन यहाँ छोटे मासूम बच्चे काम पर जा रहे हैं। कोहरे से ढकी सड़क, कोहरे से सड़क कब ढक जाती है? जब मौसम ठंड का होता है। जब अत्यधिक ठंड पड़ती है तो मौसम कैसा हो जाता है? कोहरे से ढक जाती है। तो यहाँ हमारे लेखक कह रहे हैं कि उस ठंड में भी बच्चे काम पर जा रहे हैं। सुबह सुबह बच्चे काम पर जा रहे हैं। और लेखक कहते हैं कि यह हमारे समय की क्या है? सबसे भयानक पंक्ति है। यहाँ पे लेखक ने भयानक शब्द का इस्तेमाल बच्चों के काम पर जाने को लेकर के है। वह मासूम बच्चे जिनका उम्र क्या है? बेफिक्री से जीने का है, और वह क्या कर रहे हैं? मजदूरी करने के लिए, काम करने के लिए अपने घर से निकलकर जा रहे हैं। आप लोगों ने भी देखा होगा बच्चों, छोटे-छोटे बच्चे दुकानों पे काम करते हैं, चाय के स्टॉलों पे देखा होगा छोटे-छोटे बच्चों को चाय देते हुए, सड़कों पे देखा होगा छोटे-छोटे बच्चे सामानों को बेचते रहते हैं। तो जो उम्र उन बच्चों की पढ़ने की होती है, खेलने खाने की होती है, उस उम्र में वह बच्चे जो हैं वह क्या करते हैं? अपनी जीवन को जीने के लिए काम करते हैं। उनकी आर्थिक स्थिति इतनी दयनीय होती है कि वह अपने सपने को भी पूरा नहीं कर पाते हैं। इसीलिए लेखक यहाँ कह रहे हैं, भयानक है इसे विवरण की तरह लिखा जाना। किसकी तरह? विवरण की तरह। यहाँ पे विवरण की तरह लिखा गया है कि बच्चे काम पर जा रहे हैं। लेखक इसी बात को कह रहे हैं कि यह बहुत ही भयानक है, यानी बहुत ही डरावना है, जिसे हम सरलता से कह रहे हैं। इसे क्या कहा जाना चाहिए? इसे एक सवाल की तरह कहा जाना चाहिए, काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे? क्या ज़रूरी है बच्चों को काम पर जाना?
बच्चों की उम्र खेलने, खाने और कूदने की होती है, क्योंकि बच्चे देश के भावी भविष्य होते हैं। अगर वह अच्छा करेंगे तो देश का विकास होगा। तो इसीलिए यहाँ पर यह सवाल की तरह पूछा जाना चाहिए कि काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे, और अगर बच्चे काम पर जा रहे हैं तो इसके लिए कौन उत्तरदायी है? हमारा समाज। जिस समाज में लोग बच्चों की जिम्मेदारियां लेते हैं, उस समाज में लोग उनकी जिम्मेदारियों को ईमानदारी से क्यों नहीं निभाते? क्यों नन्हे नन्हे बच्चों को काम पर जाना पड़ता है? तो बच्चों, यहाँ हमारे कवि इस कविता के माध्यम से हमें जागरूक कर रहे हैं कि हमें नन्हे नन्हे बच्चों से काम नहीं करवाना चाहिए, बल्कि उन्हें क्या करना चाहिए? पढ़ाना चाहिए, लिखाना चाहिए, खेलने कूदने देना चाहिए। अब चलिए हम इसकी व्याख्या जान लेते हैं। व्याख्या है, कवि ने कविता की प्रथम पंक्ति में लिखा है कि बहुत ही ठंड का मौसम है और सुबह सुबह का वक्त है, चारों तरफ कोहरा छाया हुआ है, सड़कें भी कोहरे से ढकी हुई है, परंतु इतनी ठंड में भी छोटे छोटे बच्चे कोहरे से ढकी सड़क पर चलते हुए अपने अपने काम पर जाने के लिए मजबूर हैं। समाज में व्याप्त बाल मजदूरी जैसी समस्या पर चिंतन करते हुए कवि कहते हैं कि हमारे समय की सबसे भयानक बात है यह कि छोटे छोटे बच्चों को काम पर जाना पड़ रहा है। इस बात को हम जिस सरलता से कह रहे हैं, यह कवि को और भयानक लग रहा है, जबकि हमें इसकी ओर ध्यान देना चाहिए और यह जानना चाहिए कि पढ़ने लिखने की उम्र में बच्चों को अपना पेट पालने के लिए यूं काम पर क्यों जाना पड़ रहा है। इसे हमें समाज से एक प्रश्न की तरह पूछना चाहिए कि इन छोटे-छोटे बच्चों को काम पर क्यों जाना पड़ रहा है, जबकि इनकी उम्र अभी खेलने कूदने और पढ़ने लिखने की है। तो बच्चों, कवि यहाँ उन बच्चों की व्यथा को बता रहे हैं जो अपनी छोटी सी उम्र में ही क्या कर रहे हैं, मजदूरी करने लग जाते हैं। क्यों करते हैं वह मजदूरी? अपना पेट भरने के लिए। तो बच्चों, यह बात हमारे समाज के लिए एक कलंक की तरह है।
समाज में बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए समाज के लोगों को जागरूक होना चाहिए, ना कि नन्हे नन्हे बच्चों से काम करवाना चाहिए। तो चलिए बच्चों, अब हम Worksheet में दिए गए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, कविता की पहली दो पंक्तियों को पढ़ने के बाद आपके मन में क्या विचार आते हैं, लिखिए। तो चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, पहले प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, कविता की पहली दो पंक्तियों को पढ़ने के बाद हमारे मन में उन गरीब बच्चों की अत्यंत दयनीय स्थिति का चित्र उभरता है। उनकी आर्थिक स्थिति इतनी खराब होती है कि वह अपना पेट भरने के लिए काम करते हैं और अपना बचपन खो देते हैं। इनकी नन्ही नन्ही आंखों में कुछ सपने हैं जिन्हें पूरा करने में ये बच्चे असमर्थ हैं। तो बच्चों, यह है प्रश्न संख्या एक का उत्तर। दूसरा प्रश्न हमारा है, काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे? प्रस्तुत पंक्तियों में कवि इसे प्रश्न के रूप में क्यों देख रहा है? क्योंकि बच्चों, कवि को यह लग रहा है कि हमारे समाज में जिन लोगों पर इन बच्चों की जिम्मेदारियां हैं वह अपनी जिम्मेदारियों को सही से निभा नहीं रहे, इसीलिए कवि को लग रहा है कि काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे, और यह उन्हें एक प्रश्न की तरह लग रहा है। तो चलिए इसका उत्तर भी देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, प्रश्न संख्या दो का उत्तर यहाँ लिखा हुआ है, काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे? यह एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। बच्चों की इस परिस्थिति के लिए हमारा समाज जिम्मेदार है। कवि इसे प्रश्न के रूप में इसलिए देखते हैं क्योंकि उन्हें इस प्रश्न के जवाब मिलने की आशा है। चलिए अब तीसरा प्रश्न देख लेते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा है बच्चों, आपने बच्चों को कब कब और कहाँ कहाँ काम करते हुए देखा है, यह हमें बताना है। तो देखिए बच्चों, तीसरे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, मैंने अपने शहर में बच्चों को अनेक स्थानों पर काम करते देखा है। भिन्न भिन्न दुकानों पर, चाय की दुकानों पर, घरों में, होटलों में, कार्यालयों में, सड़क पर सामान बेचते हुए देखा है। मैंने उन्हें कई कई घंटे काम करते देखा है। तो यह है बच्चों प्रश्न संख्या तीन का उत्तर। चौथा प्रश्न हमारा है, आपके विचार से बच्चों को काम पर क्यों नहीं भेजा जाना चाहिए, उन्हें क्या करने के मौके मिलने चाहिए, लिखिए। तो चलिए इसका उत्तर भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, प्रश्न संख्या चार का उत्तर हो जाएगा, मेरे विचार से बच्चों को काम पर इसलिए नहीं भेजा जाना चाहिए क्योंकि इससे बच्चों का बचपना छिन जाता है। जो उम्र बेफिक्री से जीने की होती है, उस उम्र में ये नन्हे नन्हे बच्चे परिवार की जिम्मेदारियों को उठाने लगते हैं। बच्चों का काम पर जाना समाज के माथे पर कलंक है। समाज के लोगों को जागरूक होना चाहिए और इन नन्हे नन्हे बच्चों को पढ़ने लिखने के साथ साथ खेलने कूदने का अवसर प्रदान करना चाहिए, ताकि ये बच्चे आने वाले दिनों में देश का नाम रोशन करें, क्योंकि ये बच्चे हमारे देश के भावी भविष्य हैं। तो बच्चों, प्रश्न संख्या चार का उत्तर ये है। तो बच्चों, आज का ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। मुझे आशा है Worksheet आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को कहीं भी समस्या हो तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी Worksheet नंबर 41 को सॉल्व करने में हमारी वीडियो से हेल्प मिल सके। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले Worksheet के साथ। आप सबका धन्यवाद।